जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमेशा की तरह फिर से लेकर आए हुए हैं आपके लिए जनरल नॉलेज के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर आपके लिए डेली सुबह आठ बजे जनरल नॉलेज की वीडियो मिलती है, जिसमें हम आपके लिए केवल डिफेंस से संबंधित जो जीके होती है वो डिस्कस करते हैं। और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को भी आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, काकोरी केस के अभियुक्तों के बचाव हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है गोविंद बल्लभ पंत। क्वेश्चन नंबर दो है, एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का आरंभ किया था। क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है होम रूल पार्टी ने। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है साम्यवादी आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है आपका बारदोली सत्याग्रह। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री ने अफगानिस्तान की यात्रा की थी? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किस बात ने गांधी जी को फरवरी दो हज़ार फरवरी उन्नीस सौ बाईस में सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने पर बाध्य किया? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है चौरी चौरा और अन्य स्थानों पर हुई हिंसक घटनाओं ने। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत वंदे मातरम बना? क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है स्वदेशी आंदोलन। क्वेश्चन नंबर एट है, किसने गदर पार्टी को स्थापित किया? तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका लाला हरदयाल।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसने कहा कि तिलक भारतीय अशांति के जनक हैं? यहाँ पर दोस्तों तिलक से मतलब बाल गंगाधर तिलक से है, ठीक है। तो किसने कहा था कि बाल गंगाधर तिलक भारतीय अशांति के जनक हैं? तो ये कहा था दोस्तों बी चिरोल ने। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का सही answer B Chirol. Question number दस है, क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद को अंग्रेजों ने कैसे मारा था? तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है मुठभेड़ में गोलियों से। जी हाँ दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद अंग्रेजों के द्वारा एक मुठभेड़ में मारे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहते हैं या फिर हम अपने चैनल पर जो भी जीके की वीडियो पब्लिश करते हैं, अगर उन सभी के आप पीडीएफ फाइल को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ फाइल आपके लिए बिल्कुल फ्री में उपलब्ध होती हैं, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करके इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही answer Lokmanya Tilak. Question number बारह है, गदर पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर है सत्य की प्राप्ति का रास्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गांधी जी के नाम के पहले महात्मा कब जोड़ा गया? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के नाम के आगे महात्मा शब्द के लिए जोड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, गांधी जी को किसने सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस। गांधी जी के लिए सर्वप्रथम राष्ट्रपिता की जो उपाधि दी थी वो दी थी दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने। मतलब सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के लिए सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले हम आपको बता दें कि दोस्तों आपके लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना क्यों महत्वपूर्ण है। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपके लिए डेली दो वीडियोस मिलेंगी, जिसमें दोस्तों एक सुबह आठ बजे आपके लिए जनरल नॉलेज की वीडियोस होगी और दोपहर में एक बजे आपके लिए डिफेंस से संबंधित जॉब की वीडियो होगी।
जो दोस्तों सुबह आठ बजे की वीडियो है वो तो कंफर्म है, आपके लिए हंड्रेड परसेंट मिलना ही है, लेकिन दोपहर बारह बजे की वीडियो आपको आप समझ सकते हैं कि जब वैकेंसीज निकलेंगी मैं तभी अपलोड कर पाऊंगा, ठीक है। लेकिन वीडियो अपलोड करने का टाइम दोपहर में एक बजे ही रहेगा, ठीक है। तो ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जो जॉब की नोटिफिकेशंस की वैकेंसीज होंगी वो डेली अपलोड नहीं हो पाती हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि हमारे चैनल पर कभी भी हम फेक नोटिफिकेशंस की वीडियोस को नहीं बनाते हैं, जिसके कारण दोस्तों आप सभी को पता है कि इंडिया में रोज़ तो वैकेंसीज निकलती नहीं है, तो जिसके कारण हम आपको वीडियोज़ नहीं दे पाते हैं। लेकिन दोस्तों आपका भरोसा जीतने के लिए हम कम वीडियो डालते हैं, लेकिन जो सही न्यूज़ है वही आप तक पहुँचाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता दोस्तों हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह, गांधी जी के रामराज्य में गांधी जी के रामराज्य के युगल सिद्धांत कौन से थे? तो गांधी जी के रामराज्य के युगल सिद्धांत थे सत्य तथा अहिंसा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु किसे माना? तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? तो जतिन दास के लिए दोस्तों लाहौर षड्यंत्र के कारण बंदी बनाया गया था। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का सही आंसर लाहौर षड्यंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड दोस्तों कब हुआ वो आप सभी को मालूम होना चाहिए। ये हत्याकांड हुआ था दोस्तों तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में। ये हुआ था दोस्तों अमृतसर के जलियांवाला बाग में, जहां पर दोस्तों एक सभा चल रही थी जिसपे जनरल डायर ने गोलियां चलवाकर बहुत से लोगों को जिंदा मार डाला था। कुछ लोग तो इसमें दोस्तों ऐसे थे कि जो जिंदा ही कुएं में गिर करके उनकी मौत हो गई थी, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज के बीस क्वेश्चंस जनरल नॉलेज के। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें। तो thank you for watching दोस्तों। एक बात आपको और बता दें कि हमारे चैनल पर आपके लिए डिफेंस से संबंधित ही वीडियोस मिलती हैं, तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।